हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो, आज हम सीखने वाले हैं कि LONG TERM INVESTMENT अगर आप करना चाहते, थोड़ा पोजिशनल करना चाहते, एक साल, दो साल, पांच साल, दस साल के लिए, तो आपको चार्ट पे क्या देखना चाहिए, उसके साथ आपको कौन से इंडिकेटर का यूज करना चाहिए, कौन से फंडामेंटल देखने चाहिए, क्योंकि मोस्ट ऑफ लोगों को इन्वेस्ट तो करना है पर यह पता नहीं होता है कि हमें उसके अंदर क्या-क्या चीजों का यूज करना चाहिए। तो आइए मैं आपको यहाँ से स्टार्ट करके बताता हूँ कि इसमें हम क्या-क्या देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, किसी भी स्टॉक्स को आपको फंडामेंटल एनालिसिस के अंदर कुछ पार्ट को सबसे पहले देखना पड़ता है। तो सबसे पहले हमें आना है आपके बैलेंस शीट वाले पार्ट पे। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, एक वेबसाइट की जरूरत पड़ेगी। तो वेबसाइट का नाम आप यहाँ पे देख पा रहे हो, स्क्रीनर डॉट इन। ये आपके सामने स्क्रीनर डॉट इन है। सो ये फ्री वेबसाइट है। तो आप लोगों को क्या करना है, इस वेबसाइट को लॉग इन कर लेना है। लॉग इन करने के बाद आपको जो भी कंपनी के ऊपर एनालिसिस करना है वो कंपनी आप यहाँ पे लगा लीजिए। उसके बाद आपको लगता है कि ये कंपनी में, अ, मुझे देखना है कि कंपनी कैसी है। सो आपको उस कंपनी के बारे में सर्च करना है। तो सर्च करने के लिए आपको यहाँ पे सर्च बार का एक ऑप्शन दिया हुआ है। ये यहाँ पे एक सर्च बार है जिसमें आप किसी भी कंपनी का नाम लिखते हो वो कंपनी के बारे में पूरी पूरी डिटेल यहाँ पे आ जाती है। सो मैंने क्या किया, इसके बारे में यहाँ पे लिखा रत्नामणि मेटल्स ट्यूब है। सो इसके बारे में हम इसका एनालिसिस कर रहे हैं। तो इसके अंदर हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें जाना है, आप मेरे कर्सर पे ध्यान दीजिए, बैलेंस शीट पे जाना है। ठीक है, हमें बैलेंस शीट के ऊपर जाना है। कंपनी का बैलेंस शीट चेक करने से हमें पता चलता है कंपनी का ओवरऑल जो, अ, ट्रेंड है वो किस तरफ है। ठीक है, तो उसके लिए हमें बैलेंस शीट सबसे पहले चेक करना पड़ता है। तो बैलेंस शीट के ऊपर जाकर हम क्लिक करते हैं। सो जैसे ही हम बैलेंस शीट के ऊपर क्लिक करेंगे, इसकी बैलेंस शीट जो होगी वो हमारे सामने ओपन हो जाएगी। सो हमने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करते ही हमारे सामने आ गई बैलेंस शीट। अब बैलेंस शीट के अंदर हमें टोटल ही पांच क्राइटेरिया को यहाँ पे ध्यान रखना है। अगर आप LONG TERM INVEST करते हो तो पांच क्राइटेरिया आपको पता होने चाहिए जो एक बैलेंस शीट के अंदर हमें चेक करने चाहिए। सो बैलेंस शीट आप यहाँ पे लिखा हुआ देख रहे हैं और पांच क्राइटेरिया कौन कौन से हैं, तो हम पांचों क्राइटेरिया के ऊपर यहाँ पे इसको टेस्ट लेंगे। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर और फिफ्थ। अगर पांचों क्राइटेरिया करेक्ट है तो हम इस स्टॉक्स के बारे में सोचेंगे। फिर चार्ट पे जाके आपको कौन से इंडिकेटर लगा के देखना है वो हम आगे डिस्कशन करेंगे। सो आप इस वीडियो में पूरा का पूरा बने रहिए ताकि आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल सके। सबसे पहले हमें देखना चाहिए इक्विटी कैपिटल, फिर हमें देखना चाहिए रिजर्व, बोरोविंग, फिक्स एसेट्स और टोटल एसेट्स। इतनी चीजों को हमें चेक करना है। पहला जो होता है इक्विटी कैपिटल, वो नहीं बढ़ना चाहिए नहीं घटना चाहिए। तो अगर आपको पूरे यहाँ पे 2015 से लेकर 2023 तक की हिस्ट्री यहाँ पे दी हुई है तो वो आपको चेक करना है। तो मान लीजिए कोई इंसान यहाँ पे 2019 के अंदर इस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहा है, सो उसको क्या 2019 से पहले का दिखाई देगा, तो 2019 के बाद का वो नहीं देख रहा है, यानी आई मीन कि उसको 2019 के 19 के पहले का चेक कर रहा है। सो उसको हमेशा क्या करना है, आपका जो इक्विटी कैपिटल है वो हमेशा स्टेबल होना चाहिए। आप देखिए 9 9 9 9 सब कुछ आपको स्टेबल दिख रहा है 2019। अब ये 2019 में इन्वेस्ट करने की सोच रहा है, ठीक है, और, और इसने लगभग पांच साल का इन्वेस्ट का अपना सोचा है 2023 तक 24 तक। उसके बाद हमें यहाँ पे देखना है कि रिजर्व, कंपनी का रिजर्व हमेशा बढ़ता होना चाहिए। तो रिजर्व यानी कंपनी की इनकम, पैसे बढ़ रहे नहीं बढ़ रहे, पैसे बढ़ेंगे तो ही स्टॉक चार्ट के ऊपर बढ़ेगा। तो यहाँ पे देखिए 900 करोड़ कंपनी का प्रॉफिट हो रहा था 2015 में, वो बढ़कर हो गया 1036 करोड़, फिर वहां से 1178 करोड़, 1200, लगभग 1300 करोड़, और यहाँ पे आप देखिए 1500 करोड़। बोरोविंग जो है वो कंपनी का स्टेबल होना चाहिए या फिर अपनी जो प्रॉफिट है उससे कम होना चाहिए। तो यहाँ पे 1500 करोड़ का प्रॉफिट कर रही है कंपनी, तो केवल 65 करोड़ का लोन है तो कभी भी इसको चुकता कर सकती है। तो हम ओवरऑल इसको डेप्ट फ्री ही कंसीडर करेंगे। उसके बाद हमें देखना है फिक्स एसेट्स, यानी कंपनी के जो फिक्स एसेट्स है वो हमेशा बढ़ने चाहिए या फिर स्टेबल होंगे तो चलेगा पर घटने नहीं चाहिए। तो आप देख पा रहे हो 400 करोड़ का इसका स्टेबल ही दिखाई दे रहा है, ठीक है, आप पूरे का पूरा देख पा रहे हो 400 450 करोड़ के आजू बाजू ये, तो ये हमारा स्टेबल दिखाई दे रहा है। फिर हमें इसके अंदर नेक्स्ट जो चेक करना है वो करना है आपका total assets. So total assets आप देख पा रहे हो वो लगातार बढ़ने चाहिए। तो यहाँ पे 1200 करोड़, 1300 करोड़, 1400 करोड़, 1700 करोड़ और दो हजार तिरपन करोड़। सो लगातार पांच क्राइटेरिया पे हमने चेक किया इसको। इक्विटी कैपिटल आपका स्टेबल होना चाहिए, रिजर्व आपका पिछले पांच छह साल का लगातार बढ़ना चाहिए, कंपनी का बोरोविंग स्टेबल होना चाहिए, यानी कि नहीं घटना चाहिए नहीं बढ़ना चाहिए। अगर घटता है तो बहुत ही अच्छा, बट वो ज्यादा मात्रा में नहीं बढ़ना चाहिए। फिक्स एसेट्स आपका लगातार बढ़ना चाहिए, टोटल एसेट्स आपका लगातार बढ़ना चाहिए। पांच क्राइटेरिया अगर आपके ओके हैं फिर आपको सीधा सीधा चला जाना है चार्ट के ऊपर। मनी का चार्ट है। सो अभी अगर हम इसको चार्ट को अगर आपको long term invest करना है तो आपको इसको कन्वर्ट करना है डेली चार्ट पे। डेली चार्ट इसलिए देख रहे हैं क्योंकि इसका ओवरऑल ट्रेंड हमें यहाँ पे पता चलेगा और कुछ इंडिकेटर हम यहाँ पे लगाएंगे। और अब कंपनी के चार्ट के ऊपर आपको क्या देखना है, तो कंपनी के चार्ट के ऊपर आपको दो मूविंग एवरेज लगाने हैं, जो हमेशा हमेशा मूविंग एवरेज की वजह से हम पता कर पाते हैं कि कंपनी का ट्रेंड कहाँ है और हमें किस जगह पे एंट्री का क्राइटेरिया सोचना चाहिए। तो सीधा सीधा हम आगे यहाँ पे इंडिकेटर सेक्शन है, ट्रेडिंग व्यू का ये आपका चार्ट दिख रहा है, आप किसी भी चार्ट पे लगा सकते हैं कोई भी प्लेटफॉर्म के ऊपर। इंडिकेटर सेक्शन में जाना है, आपको मूविंग एवरेज टाइप करना है। मूविंग एवरेज आप जैसे ही टाइप करोगे आपके सामने आएगा, उसको दो बार क्लिक करना है क्योंकि दो मूविंग एवरेज की जरूरत होती है। सो मैं दो बार इसको क्लिक करूंगा तो हमारे चार्ट के ऊपर दो मूविंग एवरेज यहाँ पे लगेंगे। अभी बाय डिफॉल्ट जो लगता है वो 40 का लग रहा है, सो हम इसको चेंज करेंगे। सबसे पहले हमें यहाँ पे चाहिए इनपुट में जाना है और 400, ठीक है, येलो कलर हमने कर रखा है 400 का। दूसरा वाला जो है उसका हमें सेटिंग में जाना है और 200 कर देना है, 200 कर दिया। अभी हमें क्या करना है, इसका कलर चेंज करना है, वरना दोनों कलर सेम हो जाएगी तो हमें पता ही नहीं चलेगा कौन सा किसका क्या है। और इसकी जो लाइन है उसका थिकनेस हम थोड़ा सा यहाँ से बढ़ा देंगे, सो हमें एक बार पता चले कि ये कैसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। और येलो वाले का भी हम एक बार लाइन का थिकनेस बढ़ा लेंगे। सो केवल हमने नॉर्मल साइज में कोई भी कुछ भी नहीं किया, 200 और 400 का मूविंग एवरेज हमने यहाँ पे लगाया है। अभी हमें यह देखना है कि जब भी मूविंग एवरेज आपका क्रॉस हो रहा है, अभी हमने फंडामेंटल देख लिए, सबसे पहले फंडामेंटल चेक करना है आपको। उसके बाद जहां पे भी आपका मूविंग एवरेज जो 400 वाला येलो वाला 400, अभी भी आपको मैं बता रहा हूँ येलो वाला 400 है, 400 का मूविंग एवरेज हमेशा नीचे होना चाहिए और 200 का मूविंग एवरेज आपको ऊपर की तरफ काटना चाहिए। क्लियर? सो इन्होंने कहाँ पे काटा? सो यहाँ पे अगर मैं आपको जूम करके बताऊं, एक बार मैं आपको जूम करके बता रहा हूं कि इस, इस वाली कंडीशन में कहाँ पे ये आपको काटते हुए दिखाई दे रहा है। सो यहां से मैं एक ब्रश लेता हूं और आपको काटते हुए का यहाँ पे बताता हूं। यहाँ पे आप देखिए इस जगह पे 200 ने 400 को काटा है। आप देख लीजिए, सीधा सीधा देख पा रहे हो कि यहाँ पे 200 ने 400 को काटा है। ठीक है, आप यहाँ पे प्राइस को देख पा रहे हो 200 ने 400 को ऊपर काटा है। अब ये ऊपर काटा है और वहां पे हमने फंडामेंटल देखा, सब कुछ बेस्ट दिखाई दे रहा है। सो अभी हम यहाँ पे अगर देखें तो इसका जो प्राइस चल रहा था, ये टाइम पे जो प्राइस चल रहा था लगभग लगभग आपका प्राइस यहाँ पे गिन लीजिए छह सौ रुपए के आजू बाजू, ये स्टॉक्स का प्राइस चल रहा था छह सौ रुपए के आजू बाजू। अभी आपको ये पांच छह साल के लिए इन्वेस्ट करना है तो आप यहाँ से सीधा सीधा देखिए ये प्राइस उसके बाद सीधा सीधा ऊपर ही बढ़ रहा है, क्योंकि यहाँ से स्टॉक्स आपके बुलिश ट्रेंड के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। और जहां पे छह सौ रुपए का प्राइस स्टॉक्स का चल रहा था तो आज की तारीख के अंदर वो स्टॉक्स का प्राइस चल रहा है, आप यहाँ पे देख पा रहे हो चौंतीस सौ रुपए, यानी छह सौ रुपए से इसकी रैली बढ़कर हो गई चौंतीस सौ रुपए। सो हमने सबसे पहले क्या देखा, सबसे पहले इसकी बैलेंस शीट चेक करनी है। बैलेंस शीट आप जैसा मैंने बताया वैसा आपकी दिख रही है। फिर आके आपको मूविंग एवरेज चेक करना है और जहां पे मूविंग एवरेज का क्रॉस ओवर आपको दिखाई देता है वहां पे आप एक एंट्री Long Term के लिए ले सकते हैं। बट चार से पांच साल के लिए आपको इसका कम से कम व्यू रखना है और इसके अंदर जो एसएल अगर आप मेंटेन करते हो तो वो एसएल अपने हिसाब से आप मेंटेन कर सकते हो, क्योंकि एसएल के लिए मैं आपको नहीं बता सकता कि उसमें एसएल आपका कितना रहेगा। मोस्ट ऑफली एसएल जो होता है हमारा ट्वेंटी थर्टी परसेंट से ज्यादा एसएल नहीं होना चाहिए। दूसरा कोई भी स्टॉक हम ले लेते हैं, अभी फंडामेंटल आपको वही चेक करने, बट मैं आपको बता रहा हूँ इंडिकेटर कैसे काम करते हैं। अब इस वाले स्टॉक्स में देखिए 200 ने चार को 400 को किस जगह पे काटा है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है 200 ने 400 को आपको इस जगह पे इस स्टॉक्स ने यहाँ पे काटा है। सो उस समय जो प्राइस चल रहा था, प्राइस यहाँ पे देख पा रहे हो लगभग लगभग सात सौ रुपए का आजू बाजू ये स्टॉक्स चल रहा था। और जैसे ही इस स्टॉक्स ने यहाँ से इसको कन्वर्ट किया, काट लिया, 200 ने 400 को ऊपर काटा, 200 ऊपर होना चाहिए, और ये प्राइस आप देख लीजिए सात सौ रुपए से बढ़कर अभी चल रहा है लगभग तीन हजार रुपए के आजू बाजू। सो क्या हो रहा है, जैसे ही यहाँ से ये इसको काट रहा है वहां पे बैलेंस शीट आपका अच्छा दिखाई दे रहा है, तो इसका मोमेंटम यहाँ से बढ़ जाता है। फिर हम तीसरे स्टॉक्स के अंदर जाते हैं और तीसरे स्टॉक्स के ऊपर हमने जैसे ही इसको लगाया, अभी आपको बैलेंस शीट अपने हिसाब से चेक करना है क्योंकि मैं यहाँ पे केवल स्टॉक्स में बता रहा हूँ। 200 ने 400 को कहाँ पे काटा, आप इजीली यहाँ पे देख पा रहे हो 200 ने 400 को काटा है। तब जब काटा उस समय इसका प्राइस जो चल रहा था लगभग चौंतीस रुपए का आजू बाजू चल रहा था और आज का प्राइस चल रहा है तीन सौ पंद्रह रुपए। आप देखिए तीन सौ पंद्रह रुपए का प्राइस है और जब 200 ने 400 को काटा था तब आप देख लीजिए इसका जो प्राइस का मोमेंटम है वो आपको कितना दिख रहा है।
सो इस हिसाब से आप लॉन्ग टर्म के लिए अपने हिसाब से स्टॉक्स को देख सकते हैं। क्लियर? पर आपको क्या चीजों को मेंटेन करना है मैं एक बार बता देता हूँ। फंडामेंटल में जाके आपको बैलेंस शीट को पहले चेक करना है, उसके बाद आपको आना है और चार्ट के ऊपर आपको 200 का मूविंग एवरेज और 400 का मूविंग एवरेज लगाना है। 400 के मूविंग एवरेज, एवरेज चल रहा होगा, ठीक है, वो हमेशा नीचे होना चाहिए और 200 का मूविंग एवरेज हमेशा ऊपर होना चाहिए, यानी 200 नीचे से 400 को काट रहा होगा। जब ये काटता है उस समय एंट्री बनाना है। और ये आपको अवश्य ध्यान रखना है कि यहाँ पे एसएल भी हो सकता है और यहाँ पे एक डिस्क्लेमर भी है कि मेरा किसी भी स्टॉक्स में बाई या सेल का रिकमेंड नहीं है। मैं जो भी आपको बता रहा हूँ वो एजुकेशन पर्पज से बता रहा हूँ।